नमस्काल दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सबी का स्वागत है दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारा संस्थान समिक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी के लिए एक समर्पित संस्थान है एसे में समय समय पर हम लोग ऐसे तमाम वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं जो आपकी तैयारी में बहुत ही एहम भूमिका निभाते हैं यसी कड़ी में आज हम लोग एक नया वीडियो लेकर आए जिसुमर दरसल हम लोग बात करेंगे कि हिंदी विषय की समग्र तैयारी पर आप लोग देख सकते हैं हिंदी जो यहां पर पूछा जाता है उसकी हम लोग समग्र तैयारी पर समग्र से क्या आसा है तो देखिए समग्र दरसल यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं प्री कम मेंस की प्री कम मेंस अप्रोच के साथ हिंदी की हम लोग कैसे तियारी कर रहे हैं आज हम लोग दरसल इस बात पर बात करने जा रहे हैं और प्री और मेंस दोनों की विशह में बात करना क्यों जरूरी आप में से कुछ लोगों के मन में यह प्रस्ण जरूरी उठ रह यह आपको मेंस तक पहुंचाएगा लेकिन मेंस ही है जो दरसल स्टेप टू फाइनल सेलेक्शन है इसलिए शायद इसको मेंस कहा जाता है यानि मुख्य पर इक्षा कहा जाता है क्योंकि सारा दारोंदार इसी पर टिका रहता है अगर आप बात करें कि PCS एक ग्रुप B की गस मिल रहा है तो उसमें आप समझ लीजे कि सारा दारोंदार आपका मेंस एक्जाम पर ही टिका है तो इन दोनों ही परिक्षा की तैयारी के लिए हिंदी की हम लोग क्या विशेश रणनीती अपना सकते हैं आज दरसला हम लोग इसी पर बात कर रहे होंगे सबसे पहले बात कर लेकिन आपका परिक्षा निकालने में जो सबसे बड़ी एक सफलता की कुंजी होती है वो दरसल हिंदी ही है चाहे वो प्री के लेवल पर देखा जाए या मेंस के लेवल पर वो कैसे है तो इसी चीज को हम लोग समझेंगे सबसे पहली बात की है जो प्री के एक्जाम में देखा जाए तो यहां पर देखे जितनी हिंदी आपकी अच्छी होती है जितनी भी आपकी हिंदी में आप जितने ज्यादा नंबर गेन कर लेंगे जीएस पर आपकी निर्भरता उतनी ही कम हो जाएगी और खास बात यहां पर कम पढ़कर ज्यादा अंकल आना बहुत आसा है तो यहां पर आपको 55 नमबर लाना बहुत मुश्कunden नहीं सकता है अगर अगर इसकी पूरी तयारी करते हैं इस साल मिश्किल क्योंकि दरसल यहां पर नमबर जाते गैसे हैं ऐसा नहीं है कि लोग उसको पहले सुने नहीं होते हैं वो सब पेपर देके निकलते हैं तो सभी को लगता है कि हमाँ पेपर अच्छा हुआ है पर जब वो मिलाने बैठते आंसर की से तो एक एक करके लगभग ज्यादा तर प्रश्न गलद होने लगते हैं उसका कारणी है यहां पर ज्यादा होता है उसको ज्यादा यहां पर मरलब जीएस में हमें कॉस्ट बेनिफिट के इसाब देखेंगे तो यह रहता है अब आप मान लीजे कि अगर यहां पर आपका 55 नंबर आता है जो भी लोग सेलेक्ट होते हैं आप यह समझ लीजे कि अगर उनका 55 नंबर अगर हिंदी में आया है तो जीए 55 नंबर यहां पर हिंदी में ले आते हैं तो आपको जीएस में केवल 75 लाने लगते हैं लेकिन मान लीजे कि आपकी हिंदी में नंबर कम हो गया मान लीजे कि यहां पर आपका हिंदी में 40 नंबर आया अब जीएस में आप कितना भी अच्छा कर लें अगर मान लीजे आप में बहुत अच्छा कर लिए पिचासी नंबर आगए आपने जी एस में बहुत ध्यान दिया पिचासी नंबर आप ले आए तो भी आपका आच्छार बार एक सो पचीस नंबर ही बनेगा आप बाउंडरी लाइन पर ही होंगे क्योंकि इसमें कट आफ हम लोग जो सेफ स्कोर म मानते हैं वो सेफ स्कोर होता है तो यहां पर आप फिर भी कट आफ तक ही पहुचेंगे चाहें आप जीएस कितनी भी अच्छी क्यों ना कर लें तो यानि कि हिंदी यहां पर हिंदी को पढ़े बिना हिंदी को अच्छे से कवर किये बिना उसमें अच्छे अंक लाए बिना आपकी प्री में सफलता बहुत संदिक्द हो जाती है इसी कारण से यहां पर दरसल हिंदी को सफलता की कुंजी कहा जा रहा है और ऐसे आपको ज्यादा तर जितने भी लोग प्री सेलेक्ट होते हैं आप देखेंगे तो उनमें सभी के हिंदी में किसी के भी बहुत कम नंब लेकिन यहां पर प्रश्णों का सथर रहता है वह प्री की तरह नहीं रहता है यह दरसल प्री से थोड़ा टफ लेवल हो जाता है और दूसरी बात कि यहाँ पर गलती करने की गुंजाइश बहुत कम हो जाती है क्योंकि यहाँ पर एक question आपका दरसल दो marks का होता है अब दो marks का होता है तो मतलब आप हो सकता है किसी प्रस्ण को आप सही मान के चल रहे हो कि यह हमारा सही हो गया लेकिन जब answer की से मिला है तो अगर वो प्रस्ण कलत हो गया तो आपके वो दो नंबर तो गई साथ में 1.66 की जो आपकी negative marking है वो चली जाएगी तो यानि आपका यह 2.66 marks का आपको loss हो जाएगा एक ही प्रस्ण कलत होने पर प्री में यह स्थिती ऐसी नहीं होती है परन्तु में में इतना ज्यादा नंबर कर नुक्सान हो जाता है अगर आपका यह की ही गलत हो गया तो यानि पी कि यहां पर आपको और भी ज्यादा जरूवत है यह जो प्रीविएस यह प्रेपर्स हैं उनको देखने की और साथ ही साथ टेसरी सॉल्व करने की उससे आपक चीजों पर हम लोग बात करेंगे और बकायदा इसको डिटेल में समझेंगे लेकिन आप यह समझिया कि जो प्री वाला जो सब्जेक्ट है अब इसमें देखिया कि मेंस जो प्री के ही साथ इसको तैयार कर लेना वो सबसे अच्छी रणनीती होती है चाहे वो जीयस हो और क्योंकि बागी जो सब्जेक्ट से वह दरसल उसको तैयार करने का समय अपने आप में वह दो से तीन महीना उसमें टाइम लगता है जो कि आपको प्री के बाद उतना समय देना ज़रूरी रहता है उस समय में आपको जीयस और हिंदी के वह प्रिवाई कर सकते हैं उसको पू two books यह आपको कम से कम दो वुक से करना बहुत जरूरी है वह क्यों जरूरी है तो यहां पर आपकोpción साथ नंबर मिल रहे है उसमें आप कई लोग होते हैं जो कि एक ही नंबर आ जाते हैं लेकिन वह प्री में ठीक है अपना यहां पर वैसे भी थोड़ा मुश्किल हो जाते हैं यहां पर आपको जरूरी है कि आप कम से कम तो दो बुक्स करके जाएं और उससे ज्यादा हो जाए तो ज्यादा बहतर अब उसमें एक स्टेंडर्ड बुक्स हो सकती है स्टेंडर्ड बुक्स आपको आप लोगों कोई पता है कौन कौन सी होती है हल्देवारी हो या फिर एसकुमार सर की हो या फिर पीएन पांडेजी की हो ऐसे करके तमाम रहती है उनमें कौन सी मेरे लिहास से बैटर ही हमने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है उसमें आप ल चक्र और आधित प्रकाशन इन दोनों में से कोई भी एक बुक आप ले सकते हैं तो देखिए यहां पर यह दो बुक जो है वह आप लोग इससे आपका तैयार होगा दरसल जो साथ नंबर वाली हिंदी है वह लेकिन उसके बाद जो हमारा महत्वपून रोल आ जाता है वह दरसल सब्जेक्टिव पेपर में जो सब्जेक्टिव पेपर है उसमें देखिए यह दरसल आता है 100 नंबर का आप लोगों कोई पता है 100 नंबर का आता है 100 आउट और 400 तो 400 में से 100 नंबर सब्जेक्टिव पेपर कर रहता है उसमें आता क्या क्या है तो देखिए एक तो ग होता है यह तो पता नहीं क्यों इतने नंबर का यहां पर 15 नंबर का आपको यह सार्णियन देखने मिलता है और 21 नंबर का गध्यांस मिलता है तो इसके लिए थोड़ी बहुत प्रैक्टिस जरूर रिक्वाइड रहती है लेकिन वह बहुत ज्यादा नहीं है पत्र लेखन यह प्रसाशनिक सब्दा होले सभी पता है काफी कठीन होते हैं परंतु जो मुहावरे वाला पॉर्षन है मुहावरे भी यहांपर कठीन हो जाता है क्योंकि अभी तक जो आप लोग करते आ रहे थे कि भारत ने पाकिस्तान के दांथ खट्टे कर दिये उस तरह के आप लोगों को वाक्य प्रयोग यहां पर नहीं करने होते हैं दूसरी बात कि जो अर्थ भी लिखना होता है वो भी दरसल एकदम एक्जेक्ट अर्थ लिखना रहता है मान लीजे कि आपका कोई ऐसा आ अगया कि फॉर एक्जांपल उल्टे छूरे से मूड़ना अब इसका मतलब आप अगर यह लिखके आए कि नहीं इसका मतलब होता है ठगना किसी को ठग लेना वह आपका उत्तर गलत होगा दरसल इसका मतलब होता है जो एक्च्वल मीनिंग होता है वहता है मूर्ख बनाकर जा रहा है तो मूर्ख बनाकर मूड़ा जा रहा है मतलब ठगा जा रहा है तो वहां पर एकदम एक्जेक्ट अर्थ लिगना होता है साथ ही बहुत इस तरी जो है वह वह कि प्रयोग करना रहता है तो ऐसे में यह दोनों ही चीज आपकी टफ हो जाती है ठीक है अब उसके ब सतर नंबर में भी आप देखें तो इसकी जो पढ़ाई की एक conceptual classes है वह बहुत कम होती है इसमें आपको बहुत ज्यादा आपको समय देने के आवशकता नहीं है जैसे कई लोग आप देखें कई platforms में यह अभी से ही चल रहा है कि आरो की तैयारी के लिए पत्र लेखन बहुत जरूरी है इसलिए अभी इस पढ़ा रहे है ठीक है अपना उनका strategy है वो व्यूज के हिसाब से कर रहे हैं पर मेरा यह मानना है कि अभी आपको इसमें ध्यान देने की आवशकता नहीं है वह क्यों नहीं है क्योंकि अभी जो है दरसल यह इसमें आप सोचे कि पत्र लेखन ह अब जिनको नहीं आइडिया उनको मैं थोड़ा सा एक रफ आइडिया दे दूंगी पत्र लेखन मतलब सरकारी मान लीज़ा आपको पत्र लेखना है अब उसमें क्या है कि आपकी दिनांक इधर पर आएगी दिनांक इधर आएगी और सेवा में इधर होगा प्रेशक का पता इधर होगा यह इधर होगा वो इधर होगा यह सब आपको याद करना पड़ता है यह सब जब आप प्रैक्टिस करेंगे तब आपको यह चीज़े याद हो जाएंगी लेकिन क्या है कि इसमें आप लोगों को यह सब चीज़े याद करने हैं मान लीज़े आप इसको अभी स कर रहा है तो उससे फिर वही हो गाइन प्रीव की तैयारी की कीमत पर इसको पढबнок法 गहीं को तब समंगे यह कला से इसकी बहुत कम होती है इसमें ताइम में demons सब्सक्राइब मैं इसकी Jake следfly at ऐसका ऐढ़कार तो इसकी कुकार दिसकी पुर्ण conceptual classes बहुत कम है साथ ही साथ इसमें प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी होता है और ज्यादा रटने से ही इसमें confusion होती है कि दिनांग किदर लिखे हैं सेवा में किसको लिखे हैं कहां पर भवदी लिखना है कहां पर भविनिस्ट लिखना है यह सब चीजें थोड़ी से confusing होती है तो उसको क्यों नाम लोग exam के पास ही में पड़ें इसके लिए मेरी जो अप्रोच है जो मैं आपको समझाना चाहरा हूं वो यह है कि जब आप pre का exam दे लें और pre का exam देने के बाद आप में से ज़्यादा तर लोगों को यह समझ में आ जाता है कि वह cut off के कितने process खतम हो जाएंगी और मतलब यह इसको यह लिखना आ जाएगा उसके बाद क्यों प्रैक्टिस ही करनी रहेगी जैसे हम लोग अपना जो हिंदी वाला बैच अभी शुरू कर रहे हैं उसमें हमने इसी रणनीत को ही हमने फॉलो किया है वो क्यों कि आपका इसमें इतना भी time ना waste हो कि आपकी प्री की तैयारी effect हो जाए ऐसी भी मेंस की तैयारी क्या जिससे आपका प्री ही न निकले तो यह चीज आपको ध्यान देनी है तो इसलिए हमारा जो हिंदी का बैच आ रहा है उसमें दरसल प्री और मेंस की जो objective वाली तैयारी है objective वाला जो portion है उसको तो हम हम लोग पूरा अभी करेंगे लेकिन जो subjective वाला है especially यह चार चीजें यह चार चीजें दरसल हम लोग इस प्री एक्जाम के और प्री रिजल्ट के बीच में इन सभी को cover करके उसके बाद वसकेवल इसकी practice करेंगे ज्यादा ज्यादा लिखना करेंगे तो ऐसे करके हम लोग मतलब अपना एक प्लानिंग कर रहा है और हमारा यह suggestion रहेगा कि आप भले ही वैच हमारा ना लें लेकिन आप अगर करें तो यह right time नहीं है आप लोग पत्र लेखन इत्यादी पर फसें आप लोग इसको करें तो जब आपका प्री एक्जाम हो जाए उसके बाद आप पत्र आगे देखिए जो आपका एक मार्किंग पैटर्म देख लेंगे तो उसमें क्या है तो देखिए जनरल इस्टेडीज वाला जो पोर्शन है जनरल इस्टेडीज आतका 120 नंबर का हिंदी अब्जेक्टिव आता है 60 नंबर का हिंदी ड्राफ्टिंग आती है 100 और ऐसे आता 120 ऐसे में आप देखिए कि 120 नंबर है और इसमें कुछ कहा नहीं जा सकता कि इसमें आपको कितना नंबर मिलेगा आप अपनी तरफ से अच्छा लिख कर आए परंतु वहां पर हो सकता है उसको ना पसंद आए तो फिर वह आपको कम नंबर भी देख सकता है यानि कि वो निब नंबर है यानि यहां पर प्रशाशनिक सब्दा वली और मुहावरे यह जो आपका 30 नंबर है यह दरसल सॉलिड होते हैं मतलब इसमें आपने अगर सही कर दिया तो कर दिया फिर वह सही है तो इसमें आप चाहे तो यह सॉलिड नंबर है तो इसमें आप मैक्सिमम मार्क्स करने कोशिश किजिए इसके लिए दरसल हम लोग क्या किया है कि आपना 篥 हमारा रहेंगा तो यह से इन लोग करते हुए चलेंगे उसका कारणि है ही है कि यह हमारा solid portion है मेंस में इसलिए हम लोग इसको अभी से ही cover करेंगे ताकि इस 30 में से हम लोग maximum marks अर्जित कर सकें और उसके बाद यह सब्जेक्टिव है इसके लिए हम लोग maximum practice करेंगा अब माली जब 30 हमारे इधर तो यहां पर हमको क्यों 45 लाने है अगर हम सतर का target करें सौरी 75 का तो यह देखे 45 नंबर अगर हमारे आगए सब्जेक्टिव में सतर में तो यह हमारा हो जाएगा तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि practice बहुत ज्यादा करेंगे जो आपका बैच हमारा रहेगा उसमें दरसल आपको टेलिग्राम गृप पे इसकी regular practice कराई जाएगी कम से कम 50 से ज्यादा यहां पर आप लोगों को प्रेक्टिस कराई जाएगी और पचास से ज्यादा आप लोगों को निबंद के practice कराई जाएगी अभी जो हमारा बैच चल रहा उसमें भी आप देखेंगे कि एक ही विशय पर अलग अलग तरीके से भूमिका कैसे लिखें उस पर हम लोग क्लास आपकी यूट्यूब पर कि एक दो ऐसी क्लास डाले थे उसके साथ ही देखेंगे अभी भूमिका लेखन की practice कराई जा रही है अलग अलग विश्यों पर टास्क दिये जा रहे हैं तो इसके माध्यम से आप समझीए कि एसे की practice जो है एसे की और हिंदी ड्राफ्टिंग की इसकी practice हम लोग बहुत ज्यादा अपने बैच में करेंगे और जो solid चीज़े यानि यहां पर 30 नंबर इसको अभी से कवर करते हो चल रहे हैं इधर हिंदी objective को अभी से कवर करते हो चल रहे हैं इधर general studies को इसको भी हम लो के से आप देखेंगे तो समगर रूप से अगर आप देखें तो 120 में से 75 नंबर आपके लिए लाना यहां पर आसान हो सकता है आप general studies की अगर अभी से ही मेंस की तैयारी लेकर चले मतलब एक अच्छी इस्तरीय पुस्तकों से अध्यन करें कौन सी वो बुक्स हो सकती है तो यहां पर 60 में से 55 नंबर आपके तब जरूर आएंगे जबकि आप लोग daily basis पर इसको तमाम चीज़े cover करते हो चलेंगे बाकी कई लोग भी हिंदी की classes देते हैं उसमें वो लोग एक बार अपना material दे दिये वीडियो दे दिये उसके बात खत्म हो जाता है परन्तु हम लोग जो यहां पर तयारी कराएंगे वो दरसल हम लोग daily basis पर आपको कुछ-कुछ चीज़े याद कराने की कोशिस करेंगे फिर उसका test लेंगे test series भी उसी batch में रहेगी तो ऐसे करके कई सारी चीज़े हम लोग यहां provide कराएंगे हिंदी drafting के लिए बहुत सारी practice और daily basis पर अभी से भी कुछ चीज़े cover कराते हो चलेंगे तो साथी निबंद के लिए हमारा batch बहुत अच्छा चली रहा है कई सारे लोग उसमें already join हो चुका है best selling batch हो गया उसी के basis पर हमें एक award भी मिल चुका है आप लोगों को पता ही है सब कुछ आपके यह आशिरवात से संभव हुआ है औ तो भी आप यही strategy follow कीजिए और जो books हमने बताई है वो भी आप देख सकते हैं आप उनको देखिए अगर आपको पसंद आती है वो तो उसको आप लीजे नहीं पसंद आती है आप कोई और books कर रहे हैं तो उससे कीजिए कोई जरूरी नहीं है कि हम कोई नई books का ही chain करें ठी कि आप पे मैं छोड़ता हूं आप अपनी तैयारी को धार दीजे मजबूत रहिए